रेस्पीज को सब्सक्राइब करें बेल आईकोन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे यादेवी सरभूतेशु मात्री रूपे निसंस्तिता नमस्तसे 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 नमो नमा नमस्कार दोस्तों मेरी इस चैनल पर आपका स्वागत है आप सभी को जय माता दी आज पांश्वा नवरहतरे है और आज माता सकंध माता की पूजा की जाती है भगवान शीव और पार्वती के बड़े पूतर कार्टिको सकंधा कहा जाता है इसलिए सकंदा की माता होने के कारण इनका नाम सकंद माता पड़ा यह आग की देवी है इनके तीन नेत्र चार भुजाएं हैं और अपनी गोध में यह हमेशा सकंदा यानि की कार्थी के को गोधी में लिये हैती है इनकी पूजा करने से मनोकामना की पूर्ती होती है और मोक्ष की प्राप्ती होती है और इनको आज पीली चीज या केले का भोग जरूर लगाना चाहिए सुबह और शाम दोनों टाइम भोग लगाना चाहिए और उसके बाद केले और पीली चीज़ का ब्रावनों को दान भी देना चाहिए तो आज मैं माता सकंद माता की पूजा करूंगी तो जानकीत रहें उनकी उपर से पतीला जो मैं ढखा हुआ वो गटाऊंगी गोई डेली रुटीन जैसे ही में पानी देना अब तो यह जो देखो तो भी आए हैं काफी हट तक आज के दिन सकंद माता को पीली चीज़ ही चड़ानी चाहिए तो आज मैं उनके पीले फूलों से ही पूजा करूंगी ज्यादा पोटी धूप दीख अगरबती सब जलाकर माता की आर्थी करेंगे कपूर और लोंग जलाकर आर्थी जरूर करनी चाहिए माता की क्योंग जलाने से माता की आसामने हम जो भी इच्छा रखते हैं वो जरूर पूरी होती है और हम करेंगे आर्थी तो आज के दिन आप भी सकंद माता की पूजा जरूर करें क्योंकि ये रूप उनका आशिरवाद भरा रूप है भोग में उन्हें केले और पीली चीज का भोग जरूर लगाएं और अपने बच्चों को भी मा का आशिरवाद दें फल के रूप में या केले के रूप में उनको आशिरवाद दिलवाएं उसके बार उन चीजों का दान भी जरूर करें वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और कोई सुझाव हो तो कमेंट वोक्स में जाकर अपने सुझाव जरूर दें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद हरे कृष्णा जैमाता दें